नमस्का, सची रेकाल आदाब, मैं हूँ अन्नु कपूर और आप सब महानुभाओं का खेर मकदम करता हूँ आपके इस शो में जिसका नाम है सुहाना सफर वेध अन्नु कपूर। यह रेडियो स्टेशन है इंडिया का सबसे पॉपलर। इसे कहानिया सुनाओं जो सच्चे हूँ वोही इन्फरमेशन दूँ जो सही हो फिर भी कभी भूलचूक हो जाए तो प्लीज मुझे माफ कीजेगा और मुझे बताईएगा ताकि मैं सही रास्ते पर चल सकूँ। वो मैं आपको बताऊंगा इसके अलावा एक दिन आशा जी आशा भोसले अपने दोनों बच्चों के साथ और तीसरा बच्चा जो अभी पैदा नहीं हुया था। उनको लेकर क्यों लोट आई अपनी मा के घर। साथ साथ आज आपको बताऊंगा क्यों ग्रेट म्यूजिक डिरेक्टर ओपी नईयर सहाब नाराज हो गए महमद रफी से। और उनकी जगा नईयर सहाब ने गवाना शुरू कर दिया महिंदर कपूर को। अब बात ग्रेट कंपोजर ग्रेट म्यूजिक डिरेक्टर ओपी नईयर की। आर पार मिस्टर मिस्टर फिफ्टी फाइफ सी आईडी तुमसा नहीं देखा नया दोर हाओडा ब्रिच। उनका म्यूजिक हमेशा रहेगा। थोड़े से गुसेल थे, शौट टेमपड थे, लोगों के साथ जगड़ा हो जाता था, ऐसा सुना है। लेकिन ये भी जान लीजिए कि ये नेचर में गुसा, ये शौट टेमपड क्यों आया। नईयर सहाब ने अपने एक इंटरव्यू में इस बात का खुलासा किया है। कि ये सब जो जलाली नेचर था, बचपन की सैड कुछ घटनाएं थी जिनकी वज़ा से आया। बचपन की कुछ दुरगटनाओं की वज़ा से आया। बचपन बहुत खराब भी था। बहुत सारी मुसीबतों की वज़ा से अंदर में एक अजीब सा चड़चड़ापन और गुसा आ गया था। लहोर में पैदा हुए थे, बाद में फैमिली शिफ्ट हो गई अमरसर। लहोर से घर छोड़ कर आना बिलकुल पसंद नहीं आया। फ्रस्टेशन यहीं से शुरू हो गई। फिर अमरसर आने पर भी उनकी मुसीबते कम नहीं हुए। बचपन में ही कई तरह की बीमारियों से घरे रहे। डेड़ साल तक गले की तकलीफ रही। सांस लेने में दिक्कत आती थी। उससे निजात पाई। तो अगले तीन साल तक उन्हें ब्लड डिसेंटरी नाम की बीमारी होगी। ब्लड डिसेंट्री में मरीज के पेट में बहुत दर्द होता है, किसी तरह वो ब्लड डिसेंट्री से ठीक हुए, तो उन्हें लगातार तीन बार टाइफॉइड हो गया, इतना सारा वक्त बीमारी में बीतने की वज़ा से चिर्चिडापन उनके अंदर घर कर गया, और प्रमिशन भी नहीं थी, एक बार जब वो घर से बाहर गये थे, तो उन्हें एक पागल कुत्ते ने काट लिया, जब घर आकर सब को बात बताई, तो उनका इलाज सही तरह से करने के बजाए, घर वाले मजाकुडाने लगे, तो इस तरह के माहौल ने, इस तरह के संगर्श भरे जीवन ने और मिस हैपस ने अजीब सेक फ्रस्टेशन ला दिया, और बाद में नईयर सहाब का यही फ्रस्टेशन लोगों पर भी उतरा, लेकिन नईयर सहाब ग्रेट कंपोजर थे, उनको याद करते हुए, उनहीं का एक गीत आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, 16 साल की उम्र ये वो दौर था जब आशा जी को गाने तो मिल रहे थे, मगर वो ज्यादा तर लोग बजट या फिर सेकंड ग्रेट फिल्मों के गीत ही माने जाते थे, वो ही गीत मिल रहे थे, जीवन में स्ट्रगल चल रहा था, और इसी दौरान जीवन में कटनाईयां थी स्ट्रगल था, संघर्ष, मुसीबतें, सड़नली आशा जी को प्यार हो गया, प्यार भी किसके साथ हुआ, बड़ी दिदी याने कि लता मंगेशकर के सेकरेटरी से, नाम था गणपतराव भौसले, शादी करने की इच्छा, जाहिर की, बहन को बताया, मा को बताया, परिव के ना करने के बावजूद, असमहत होने के बावजूद, अपने से बहुत साल, उमर में कई साल बड़े गणपतराव भौसले से, आशा जी ने विवाह कर लिया, और भाई बहन मा को छोड़के चली गई सस्राल, शादी के समय उनके पती की कमाई सिर्फ सो रुपे थी, पत थोड़े से पुराने विचारों के आदमी थे, और आशा के सास ससुर भी पुराने कंसरवेटिव ख्यालों के आदमी थे, इसलिए कही न कहीं उनके गाने को लेकर ससराल में भी विरोध होना शुरू हो गया था, उपर से आर्थिक परिशानी, परिवार का विरोध, इन सब हालातों की वज़ा से आशा जी के जीवन में पर्सनल और प्रफेशनल, दोनों ही एंड पे संघर्श शुरू हो गया, परिवार के विरोध के बावजूत, आशा जी ने अपने गाने के सपने को, शौख को मरने नहीं दिया, वो ट्रेन से सफर करती थी और गाने के लिए द घर तो चलाना था, 1953 में निर्देशक बिमलरॉय ने आशा जी को फिल्म परनीता में संगीत कार अरुण कुमार के साथ गाने का मौका दिया, इसके बाद राज कपूर ने 1954 में फिल्म बूट पॉलिश में मुहम्मद रफी के साथ गाने के लिए साइन किया, गाने के बोल थ फे नन्ने मुन्ने बच्चे तेरी मुठी में क्या है, और गाना हो गया पॉपिलर, उसके बाद धूम केतु की तरह एक व्यक्ती, महान व्यक्ती आशा जी के जीवन में आया, और इस महान व्यक्ती ने उनकी प्रतिभा को सही रूप में समझा, उस व्यक्ती का नाम था नईयर सहाब ने आशा जी के अंदर मौजूद ग्रेटनेस को समझा और 1956 की फिल्म CID में गाने का मौका दिया, उसी समय एक और अवसर मिला, बियार चोपडा की फिल्म नया दौर में, ये फिल्म 1957 में रिलीज हुई थी, म्यूजिक ओपी नईयर, आशा जी अपना जो पहला ब्रेक है, उसका क्रेडिट देती हैं बियार चोपडा को, जिन्होंने सारी बड़ी-बड़ी स्टार गाएकाओं को नजर अंदास कर, फिल्म नया दौर में उन्हें खुबसूरत कीत गाने का मौका दिया, ओपी नईयर जी के सवाल पे वो कहती है, उनके पास दो ही आप्शन थे, या तो वो मेरी बहन लता जी से गवाते, या फिर मुझ से, लता जी के उनके साथ जमती नहीं थी, और उनकी मुझकिल धुने, चाहे वो पिया पिया ना लागे मुरा जिया हो, या फिर जाईए आप कहां जाएंगे, ये नजर लोट के फिर आएगी, इन में जो हरकत थी, वो किसी और के बस की बात नहीं थी, और उनके पास कोई विकल्प नहीं था मेरे अलावा, आशा जी ने अपनी गाई की, अपने अंदाज और वरसिटालिटी की वज़ा से, खुद को, उन सबसे अलग खड़ा कर दिया अपने आपको, उन सबसे अलग जुदा मुकाम बनाया, यही वज़ा थी, कि इतने बड़े बड़े नामों के बीच, आशा सब के दिलों की चहती बनी रही, आशा जी, आशा भोसले, बियार चोपडा की फिल्म नया दौर से उन्हें मिली, रियल सक्सेस, वो मानती है कि उनकी सक्सेस का क्रेडिट, यह जो टरनिंग पॉइंट है, जो एक बिग लीप है, ब्रेक है, वो बियार चोपडा की फिल्म नया दौर से उन्हें हासिल हुआ, इस फिल्म में रफी साब के साथ गाए, उनके डुएट मांग के साथ तुम्हारा साथ ही हाथ बढ़ाना, और उड़े जब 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 जुल्फे तेरी ने आशा जी को पहचान दी, ऐसी पहचान दी जिसको अभी तक लोग भूले नहीं हैं, मगर इस वक तक परसनल लाइफ में ससराल के लोगों का वहवार इतना कड़वा हो गया, कि अब आशा जी के लिए पती और पती के परिवार से रिष्टा बना के रखना सा लगने लगा, दस सालों से जादा साथ रहने के बाद पती ने और पती के घरवालों ने उन्हें कहा निकल जाओ इस घर से, आप इमेजिन कर सकते हैं, दो बच्चे और तीसरा जो उनके पेट में था, बहुत भारी मन से आशा जी ससराल से कूच कर गई, और वापस लोट अपने मा और बहन भाईयों के बीच में, बड़ा बेटा हेमंत, दूसरी वर्षा, लेकिन इस वाके ने, इस घटना ने, मुसीबत की इस घड़ी ने उन्हें और मस्बूत बना दिया, उन्हें उनके अंदर एक अजीब सी कहीं से शक्ती भर गई, निजी जीवन में आए इ इधान, बच्चों की परवरिश और अपने संगीत के करियर में लगा दिया, आशा जी हाज अल्वेज बीन आ फेंटास्टिक मदर, फेंटास्टिक मदर, प्रोफेशनल करियर के उपर आता हूं तो, बी-ार साब के साथ बहुत अच्छी ट्यूनिंग हो चुकी थी, नया द अमराज 1966 में, आदमी और इंसान 1973 में, या आदमी और इंसान उनके छोटे भाई ने डिरेक्ट की थी या शोपडा ने, काफी फिल्मों में काम किया है, इन सभी फिल्मों के म्यूजिक डिरेक्टर रवी जी थे, जिन्होंने आशा जी को अलग-अलग तरह के गाने दिये, नईयर सहाब के साथ बहुत लंबे समय तक काम किया, दोनों के बीच बहुत मधुर संबंध भी हो गए, अब वो जादातर गाने केवल केवल आशा जी से गवाते थे, इसी वज़ा से एक बार गीता दत ने जगड़ा भी कर लिया नईयर सहाब से, और उन दोनों के संबंध को लेकर सवाल खड़े कर दिये, ओपी नईयर मेरे हसाब से बहुत important ये नाम है आशा जी के professional as well as personal career का, आशा जी की सबसे पहली मुलाकात नईयर सहाब से हुई थी 1952 के दौरान, फिल्म का नाम ता छम छमा छम, इस जोड़ी को इनके census numbers के लिए भी जाना जाता है, यात ये 1965 की फिल्म मेरे सनम, ये है रेशमी जुल्फों का अधेरा, नईयर सहाब के लिए रिकॉर्ड किया आशा जी का आखरी गीत रहा, फिल्म थी प्रान जाए परवचन न जाए, चैन से हम को कभी आपने जीने न दिया, इसके लिए आशा जी को फिल्म फेर अवार्ड ज़ आशा भोसले के रास्ते अलग हो गए, हलाकि इसका कोई ठीक ठीक कारण कभी पता नहीं चला, लेकिन 2010 में अखबार में छपे उनके इंटर्वी में आशा जी की बेटी वर्शा पे हात उठाना इसका मुख्य कारण बताया गया है, आशा जी से नईयर सहाब के बारे में दोस्तों आज तो उनका बर्थने मना रहे हैं, वजा जो भी रही हो, लेकिन फिर कभी इस जोडी ने साथ काम नहीं किया, लेकिन जब इस जोडी ने साथ काम किया, तो जो परिणाम निकल के आया, वो हैवनली म्यूजिक है, ओपी नईयर और महम्मद रफी, ग्रेट सिंग खें दुमसा नहीं देखा, सुन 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 जालिमा, आप यूँ ही अगर हम से मिलते रहे, आपके हसीन रुख पे आज नया नूर है, आचल में सजा लेना कलिया, जुल्फों में सितारे भर लेना, बहुत शुक्रिया, बड़ी महरबानी, एक से एक क्या क्या नगमे हैं, क् एक बार भहंकर मन मुटाओ हो गया, और नयर साब एक जमाना था जब फिल्म साइन करते थे, तो पहले ही प्रोड्यूसर से कह देते थे, कोई नहीं गाया, मेरी फिल्म में तो रफी गीद गाता है, लेकिन नयर साब थोड़े से गरम मिजाज के भी थे, एक बार हुआ ये, कि फिल्म हमसाया की रिकॉर्डिंग नयर साब ने रफी साब के घर के पास वाले स्टूडियो में ही इसलिए रखी, ताकि मुहमद रफी जो बहुत बिजी स्टार थे, उनको आने जाने में तकलीफ न हो, मगर इत्तफाख देखिए कि रफी साब किसी दूसरी रिकॉर्डि में सही समय पर पहुँच नहीं पाए, और जब पहुँचे तो बहुत देर हो चुकी थी, नयर साब गर्म मिजाज तो थे, आप आखो बैठे और जली कटी सुना डाली, सब के सामने, और उन्होंने कहा कि आगे से काम नहीं करेंगे, तो ओपी नयर ने रफी साब से बावेला मचा दिया है, नयर साब ने, तो उनको लगा, जरूर किसी ने, नयर साब को उनके खिलाफ बढ़काया है, इसलिए एक दिन, रफी साब ने, नयर साब के दिल का भरम दूर करने के लिए, और अपना सारा मन मुटाओ दूर करने के लिए, इद पर, नयर साब के इत्तफाक से नईयर साहब घर पे नहीं थे लेकिन सिवाईयां रख दी गई जब नईयर साहब वापस आए और उन्हें पता चला कि रफी के घर की सिवाईयां रख ली गई है तो बहुत नाराज हुए और घरवालों को हिदायत दी कि ऐसा अब नहीं होना चाहिए इस बात का पता जब रफी साहब को चला तो उन्हें अगली एद में खुद नईयर साहब के घर जाने का फैसला कर डाला और इस एद पर खुद पहुँच गए सिवाईयां लेकर ओपी नईयर के घर खिसमत देखिये उस दिन नईयर साहब घर पर ही थे रफी साहब ने देखा और आगे बढ़कर गले लगा लिया बहुत देर तक गले लगे रहे और लगे लगे ही एमोशनल तो थे कलाकार एमोशनल होता दोनों की आँख से आँसू बह निकले भरे मन से भरी आँखों से दोनों ने अपनी नाराज़गी को वहीं खत्म किया और इस तरह फिर से तकरीबन दो साल से जादा वक्त एक दूसरे से काम ना करने वाले ये दोनों महान कलाकार वापस एक हो गए और काम करने लगे इसके बाद दोनों के बीच में कोई अनबन नहीं हुई और दोनों ने ता उम्र एक दूसरे के साथ काम किया और बहतरी नगमे दिये ओपी नयर एन ग्रेट महमद रफी मैंने कहा था कि में बताऊंगा जो रफी सहाब के जमाने में ही रफी सहाब का एक कंटेंपररी सिंगर रफी सहाब को अपना गुरू मांते थे इस बिटाई कर दी हाँ जी गुरु जी ने टीचर जी ने पिटाई कर दी पर जब इस लड़के के दोस्त ने इस लड़के की रफी साहब के लिए दीवानगी देखी तो वो किसी ना किसी तरह अरेंज करके इस लड़के को रफी साहब के घर ले गया रफी साहब इस लड़के से मिले और लड़के की काफी request के बाद रफी साहब ने इस लड़के को अपना शागिर्द बना लिया और उसे गाने के साथ साथ हार्मोनियम बजाना भी सिखाया इस लड़के को अपने साथ स्टूडियो ले जाते हैं हर चीज की तालीम दी आगे चलके ये लड़का रफी साहब के साथ ही सिंगर बन गया उनके रहते हुए ये इस्टैबलिश सिंगर हो गया और ये इस्टैबलिश सिंगर बहुती विनम्र, बहुती सौफ्ट स्पोकन अनादर ग्रेट सिंगर महिंदर कपूर जी, जोर दाता लिया है महिंदर कपूर रफी साहब को क्या मानते थे या आपको इस किस्से से पता चल जाएगा जो मैं सुनाने जा रहा हूँ, एक बार महिंदर कपूर का लंदन में शो था, रफी साहब के दो बेटे लंडन में ही थे शो देखने आए रफी साहब के बेटों ना भी महिंदर कपूर को वोही अदब, वोही इज़त, वोही रिस्पेक्ट दी जो उनके फादर प्यार मुहबत महिंदर जी को दिया करते थे शो स्टार्ट हुआ, इंटरवल के बीच में सिक्योरिटी ने आके महिंदर कपूर को बताया कि दो यंग्स्टर्स आप से बिल्ला चाते हैं महिंदर कपूर ने कहा के बुलवाईए और जब ये दो नौजवान आये तो महिंदर कपूर इन दोनों नौजवानों को देखकर इतने खुश हुए इतने एक्साइटेड हो गए उन्होंने और्गनाइजर से कहा के बराय महरबानी आप किसी भी तरह से दो फूलों की मालाएं बुलवाएं आप किसी तरह से दो फूलों की मालाएं अरेंज की गई शो दुबारा स्टार्ट हुआ महिंदर कपूर जी ने अनाउंस किया कि मेरी कितनी खुश कुसमती है कि मुहमद रफी सहाब के मेरे गुरू के दो बेटे यहाँ पे बैठे हुए है मैं चाहता हूँ कि वो दोनों बेटे बराय महरबानी स्टेज पे तश्रीफ लाएं रफी सहाब के जब दोनों बेटे इस स्टेज पे पहुँचे तो ग्रेट महिंदर कपूर ने यह महिंदर कपूर का बड़पन है यह महिंदर कपूर की ग्रेटनेस है कि उन्होंने रफी सहाब के दोनों बेटों के पैर चुए दोनों बेटों के पैर छुए दोनों लड़के असमंजस में पड़ गया उन्होंने का अंकल हम आपके बेटे जैसे हैं महिंदर कपूर ने का नहीं बेटा आप मेरे गुरू के बेटे हो गुरू का बेटा गुरू होता है ये देखी आप महंधर कपूर की ग्रेटनिस देखिएगा जोर्दा अताल्या मुहमद रफी के लिए और जोर्दा अताल्या महंदर कपूर के अच्छे दोस्त दोने नं साथ-साथ बहुत काम किया और ऐसा काम किया जिसे आज तक रसिक श्रोता याद करते हैं चाहे वो आर पार के गीत हों, याद कीजे, बाबू जी धीरे चलना, महबबत कर लो, जी कर लो, अर किसने रोका है, पर बड़े गजब की बात है, इसमें भी धोका है, कभी आर, कभी पार लागा थीले नहजर, या फिर Mr. and Mrs. 55, उधर तुम हसी हो, इधर दिल जवा है, ठंड यहां, बूझ मेरा क्या नावरे, आखों काहें, या आखों ही आखों में इशारा हो गया, ये सब गीत जो मैंने ऐसे ही बताए आपको, हिंट दिये, ये all time great hit गीत है, 1956 के बाद, नयर सहाब और गुर्दत सहाब में किसी बात को लेकर मन मुटाओ हो गया, और काफी टाइम तक दोनों ने साथ काम नहीं किया, 1966 में एक बार फिर दोनों ने एक साथ काम किया, फिल्म का नाम था बाहारे फिर भी आएंगी, इसी दोरान एक बार रात दो बजे, ध्यान रहे कि 1966 की फिल्म में बाहारे फिर भी आएंगी, लेकिन उससे पहले की घटना है जो मैं बताने आपको जा रहा हूँ एक बार रात दो बजे नईयर साहब के घर राज कपूर का फोन आया फोन नईयर साहब की धर्म पत्नी ने उठाया फोन पे राज कपूर बोले कि आज शाम से ही गुरुदत बहुत परेशान है और लगातार रोय चला जा रहा है ओपी नईयर को भी याद कर रहा है नईयर से कहो अभी जाकर फोरण गुरुदत से मिल ले बीवी ने बताया राज कपूर का ये फोन लेट नाइट आया था और नईयर साहब किसी रिकॉर्डिंग में दिन भर ठक के लोटे थे उन्होंने बीवी से कहा के बोल दो के मैं सुभा मिलने आ जाऊंगा फोन रखने के बाद नईयर साहब की पत्नी ने नईयर साहब से कहा के देखो हो सकता है कुछ खास बात है इसलिए राज कपूर ने इतनी रात को फोन किया है आप अभी मिला हो नईयर साहब ने कहा देखो मुझे एक मीटिंग के सिसले में गुरू से मिलने जाना है बस थोड़े चंद घंटों की बात है सवेरे होते ही निकल जाऊंगा और मिल लूँगा उससे इसके बाद नईयर साहब सो गए और जब सुभा उठकर वो गुर्दत के घर पहुँचे तो बाहर ही वहां उन्हें मिल गए अबरार अल्वी अबरार अल्वी का चहरा उतरा हुआ था और अबरार साहब की आँखे भरी हुई थी ओपी नईयर को देखने के बाद अबरार साहब ने कहा ओपी गुरू चले गए नईयर साहब बोले कहां चले गए सवेरे सवेरे अरे अभी तो मॉनिंग की मीटिंग थी हम दोनों की ये बिना बताए कहां चला गया तब अबरार अल्वी साहब ने कहा गुरुदत हमेशा के लिए हम सब को छोड़के चला गया नईयर साहब के पैरों से जमीन किसक गई और विश्वास ही नहीं हुआ कि गुरुदत इस तरह दुनिया को छोड़के चले जाएंगे उस दिन का दिन और उसके बाद उनके पूरे जीवन नईयर साहब को उस रात गुरु से नहीं मिल पाने का गम टीसें देता रहा और वो पूरी जिंदगी अपने आपको इसी बात पे कोशते रहे कि क्यूं उस रात वो गुरुदत से मिलने नहीं पहुचे ये किसमत है जिस पे आपका और हमारा बस नहीं है आप जिस चीज के बारे में सोचते भी नहीं वो हो जाती है और फिर रह जाता है पूरी जिंदगी का पच्टावा ग्रेट गुरुदत ग्रेट ओपिनेयर दोनों आज हमारे साथ नहीं है लेकिन साथ हैं उनकी कलाकारी उनकी रचनाए उनका शाहकार